हुआ है नमस्कार दोस्तों आज हम बनाने जारे हैं काबुली चने का सलाथ जिसके लिए हमेच चाहिए उबले ईवए काबुली चने बारिक रिखे हुवे प्याज। बारिक रिखे हुए टमाटर। बारिक रिक बारिक कटी हुई खीरा ककडी, बारिक कटी हुई हरीमेच, निम्बू का रस, नमक और हरा धनियों, तो आईए शुरू करते हैं हम सलात बनाना, सबसे पहले हैं हम एक बाउल लेंगे, उसमें हम डालेंगे काबुली चने, बारिक कटे हुए प्याच, बारिक कटे हुए बारिक कटे हुए खीरा ककडी, बारिक कटे हुए हरीमेच, श्वादनु सार नमक, हरा धनिया, और निम्बू का रस, अब हम इसे अच्छी से मिक्स कर देते हैं हमने इसे अच्छी से मिक्स कर लिया है अब हम इसे फ्रीज में रखकर अच्छा थंडा थंडा सलात सर्व कर देंगे हमारा काबुली जने का सलात बन कर तयार हो गया है आप इसे खाने के साथ सर्व कर सकते हैं अगर आप हमारा वीडियो पसंद करते हैं तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए हमारे आने वाले वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दन्यवाद